हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Jitendra Ajmera the crazy programmers की तरफ से। आज वाले वीडियो में आपके लिए लेकर के आए हैं IPC थ्रू Shared Memory. देखिए, IPC यानी Inter Process Communication ये क्या होता है उसके लिए हमने सेपरेट वीडियो बना दिया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएगा। I personally suggest कि आप वो वीडियो एक बार देख लीजिए। उसी के अंदर हमने जो IPC वाला जो वीडियो उसी के अंदर हमने ये पढ़ा था कि IPC की अप्रोचेस यानी IPC कैसे अप्लाई किया जाता है, Inter Process Communication अप्लाई कैसे किया जाता है, कैसे अचीव किया जाता है। तो उसके अंदर एक और टाइप है Shared Memory, वो हम इस वाले में देखेंगे। ठीक है, Shared Memory का मतलब क्या हो गया कि यहाँ पे दो या दो से ज़्यादा प्रोसेसेस जो है वो सेम सिमिलर मेमोरी को शेयर कर रहे हैं। अब इसका सबसे बड़ा फायदा क्या होता है, हर एक प्रोसेस का खुद का एक एड्रेस स्पेस होता है इंडिविजुअल, लेकिन कोई अगर प्रोसेस किसी और प्रोसेस के साथ में कम्युनिकेट करना चाहता है तो वो उसके साथ में अपना एड्रेस स्पेस को शेयर करता है। इसको ऐसे समझिए कि एक बॉक्स है सपोज, उस बॉक्स को सिर्फ दो जने एक्सेस कर सकते हैं, उनके पास में ही की है। अब एक जना आया, उसने उस बॉक्स में मैसेज रख दिया और चला गया। दूसरा पर्सन आया, उसने उस बॉक्स को ओपन किया, मैसेज निकाल के पढ़ लिया। It means के मैसेज दूसरे को फॉरवर्ड किया जा रहा है। तो जो दूसरा पर्सन है उसको पता है कि भाई ये मैसेज खाली उसके लिए, तो उसको रीड कर लेता है, उसके अकॉर्डिंग उसको जो भी आउटपुट देना है वो भी लिखा के उस बॉक्स में रखेगा। फर्स्ट पर्सन आकर के फिर भी जब भी उस बॉक्स को ओपन करेगा उसको मैसेज मिल जाएगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, दोनों एक कॉमन मेमोरी स्पेस सेव कर शेयर कर रहे हैं। उसी तरह से Inter Process Communication में जब दो प्रोसेस को आपस में कम्युनिकेट करना हो, ठीक है, तो ये अपने एड्रेस स्पेस जो होते हैं इनको एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। ठीक है, Shared Memory जो है सबसे एक तरह से हम बात करें तो Inter Process Communication का सबसे फास्टेस्ट मैकेनिज्म है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बस डायरेक्ट एक प्रोसेस आया, उसको पता है कि मुझे इस प्रोसेस से ले, जैसे सपोज पी वन पी टू दो प्रोसेस है, पी वन को जो है कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन चाहिए जो पी टू के पास है, तो डायरेक्ट पी टू के जो है एड्रेस स्पेस पे जाएगा, वहाँ उसको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो यहाँ पे क्या हो, एड्रेस स्पेस शेयर हो रहा है, तो दोनों में से मतलब मैसेज क्यों बनाने का भी प्रॉब्लम नहीं है, बस डायरेक्ट मेमोरी स्पेस शेयर करना है, वहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन अपडेट हो रही है। कॉमन स्पेस बना दिया दोनों प्रोसेस ने, वहाँ पे अपनी सारी इन्फॉर्मेशन डाल रहे हैं, जिसको जो चाहिए आकर के ले जाएगा। तो इस तरह से मल्टीपल प्रोसेस मिलकर भी अपना मेमोरी स्पेस शेयर कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा फास्टेस्ट मैकेनिज्म हो जाता है, क्योंकि कोई भी प्रोसेस को कुछ भी अपडेटेशन चाहिए, कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, वो सीधा Shared Memory वाले प्लेस पे जाएगा, उसको वहाँ सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। ये बिल्कुल ऐसा हो गया कि आपको किसी को ढूंढना है तो आप क्या करेंगे कि आप सीधा पूरा जो डेटाबेस है उसे एक्सेस कर लेंगे, तो आपको सारी सब तरह की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। Then आप डायरेक्ट अपने जो मेन पॉइंट है या जिस पर्सन तक आपको जाना है उस तक डायरेक्ट पहुँच पाएंगे। ठीक है, ये देखिए प्रोसेस ए प्रोसेस बी दोनों मेमोरी शेयर कर रहे हैं। प्रोसेस ए ने जो भी डिटेल्स डाली उसको प्रोसेस बी शेयर कर रहा है। ठीक है, इसी तरह से प्रोसेस बी भी अपनी इन्फॉर्मेशन प्रोसेस यहाँ पे शेयर में डालेगा, प्रोसेस ए उसको एक्सेस कर सकता है। ठीक है, तो वो एप्लीकेशन जो कि लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को एक्सचेंज करती है, ठीक है, वो अगर Shared Memory कंसेप्ट को इस्तेमाल करे तो इसमें क्या होगा कि भाई यहाँ पे आसानी से डेटा ट्रांसफ़र या डेटा एक्सचेंज हो पाएगा। कैसे? सपोज जैसे क्या हुआ कि आपने क्या किया, आपके दस फ्रेंड्स हैं, आपने मूवी डाउनलोड करी, दसों ने बोला मुझे भी दो, आप हर एक को इंडिविजुअल भेज रहे हो, एक एक जीबी आपने दस जीबी भेज दिया। उसके बजाय आपने एक लिंक बनाया मतलब एक जगह उसको गूगल ड्राइव में सेव कर दिया तो आपने दस जनों को लिंक भेज दिया, शेयर कर दिया। अब दस जनों में जब जिसकी मर्जी आकर के गूगल ड्राइव से मूवी देख ले, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखिए जो लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा होता है, जहाँ पे बहुत बड़ा large amount of data exchange होता है, वहाँ पे अगर Shared Memory इस्तेमाल करी जाए तो कम्युनिकेशन की स्पीड काफ़ी बढ़ जाती है, प्रोसेसिंग बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाती है, ठीक है। अगर अब हमें Shared Memory यूज़ करनी तो हमें जो है दो बेसिक स्टेप्स फॉलो करने पड़ते हैं। सबसे पहले request memory segment that can be shared between process to operating system. Simple सा, operating system से दोनों प्रोसेस, जो भी प्रोसेस आपस में मेमोरी शेयर करना चाहते हैं उनको operating system से एक नया मेमोरी स्पेस मांगना पड़ता है, ठीक है। अब आप बोलोगे कि सर आपने तो बोला था दोनों प्रोसेस अपना एड्रेस स्पेस शेयर कर देते हैं, तो भाई वो एक दूसरे के एड्रेस स्पेस में जाके एड्रेस शेयर नहीं कर रहे हैं, वो कॉमन जगह पे अपना सारा इन्फॉर्मेशन अपडेट कर रहे हैं। बिल्कुल वैसे ही कि जैसे दो जने अपने अपने घर में रहते हैं, लेकिन वो उस बॉक्स के थ्रू एक दूसरे को अपना मैसेज दे रहे हैं, तो बॉक्स किसी थर्ड जगह रखा हुआ है ना, तो उसी तरह से यहाँ पे जो भी प्रोसेस Shared Memory यूज़ करना चाहते हैं वो operating system से डिमांड करते हैं सेपरेट मेमोरी सेगमेंट की, ठीक है। फिर operating system क्या करता है कि उनको इंडिविजुअल मेमोरी स्पेस एलोकेट कर देता है। इस मेमोरी स्पेस का खुद का एक एड्रेस स्पेस होता है, ठीक है। एंड then इसको जो है क्या बोलते हैं, जो कॉलिंग प्रोसेस, यानी जिस प्रोसेस को Shared Memory को एक्सेस करना है उसको जो है उस तक ये मेमोरी स्पेस को, ये एड्रेस स्पेस को पहुंचा दिया जाता है फ्री मेमोरी के, यानी कि जिन जिन प्रोसेस को Shared Memory चाहिए तो उन तक ये इस Shared Memory का एड्रेस स्पेस शेयर कर दिया जाता है उन लोग उनके साथ में, ठीक है, उन तक पहुंचा दिया जाता है। Shared Memory सेगमेंट जो होता है ये फिजिकल मेमोरी का एक पार्ट होता है जो कि मल्टीपल प्रोसेस के थ्रू शेयर किया जाता है। बेसिक बात ना, मेमोरी वर्चुअल तो ही होगा। तो यहाँ पे क्या होता है, प्रोसेस जो होते हैं एक दूसरे के साथ में कम्युनिकेट करते हैं, अपना स्ट्रक्चर सेट करते हैं, ठीक है, रीड राइट के ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं Shared Memory में। Shared Memory जो है ये दो या दो से ज़्यादा प्रोसेस के लिए एलोकेट करी जाती है, ठीक है। सबसे कमाल की बात एक यहाँ पे ये है कि इस चीज़ की कोई गारंटी नहीं है कि इस रीजन को जो है आ, किसी और मतलब जगह पे प्लेस कर दिया जाएगा। मतलब कि सिंपल सा लॉजिक इसको ऐसे समझो जो Shared Memory वो बनाती गई वो फिक्स वहीं रहेगी, उसको आप इधर उधर हटा नहीं सकते। तो प्रोसेस को पता होता है भाई हर बार Shared Memory वहाँ रहेगी। किसी भी रीजन की वजह से अगर Shared Memory को हटाना पड़ता है तो उसे को पूरा टर्मिनेट कर दिया जाता है। वहाँ उससे पहले मतलब टर्मिनेट करते ही नया मेमोरी स्पेस बना करके वापस शेयर रिसोर्सेज को उनकी इन्फॉर्मेशन वापस भेज दी जाती है, ठीक है। तो अब एक और चीज़, Shared Memory के अंदर जब भी कोई प्रोसेस अपना डेटा भेज रहा है, इसका मतलब ये नहीं वो अपना सारा डेटा वहाँ खाली करके जा रहा है, वो एक कॉपी वहाँ रख रहा है, उनकी कॉपी हमेशा मेन प्रोसेस के पास रहेगी, ठीक है। ये यहाँ पे काम आता है। ये देखिए memory map of process A, memory map of process B, ये Shared Memory सेगमेंट, ये देखिए इन दोनों के दिखा है। इसीलिए मैंने कहा था ये अपना ओरिजिनल डेटा कभी डिलीट नहीं करते, यूनिक यहाँ रखे बाकी अपने डेटा डिलीट कर दिया, ये ओरिजिनल अपने डेटा को होल्ड करके रखते हैं, उसको शेयर भी करते हैं और साथ में Shared Memory का जो एड्रेस भी होल्ड करके रखते हैं। तो इसको इसका एड्रेस होल्ड करने की जरूरत नहीं है, उसको इसका एड्रेस होल्ड करने की जरूरत नहीं है, ठीक है।
एग्जाम्पल के लिए जैसे बताई दिया मैं यहाँ पे आपको, ठीक है। Why choose IPC to shared memory, क्यों इस्तेमाल करें भाई, ठीक है। तो server reads from the input file, server direct input file से रीड कर सकता है। Server write this data in message queue using pipe FIFO message queues, ठीक है। मैसेज क्यू के ऊपर वीडियो बना चुके हैं, फीफो पाइप के ऊपर बहुत जल्दी वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा। सर्वर जो है अपना डेटा इन इनपुट फाइल तक, मतलब डायरेक्ट इनपुट फाइल को रीड कर सकता है और Shared Memory में अपना डेटा कैसे पहुंचा सकता है, राइट कैसे कर सकता है, पाइप और फीफो या मैसेज क्यू के थ्रू। और जो क्लाइंट जो है वो डायरेक्ट IPC चैनल के थ्रू Shared Memory के से डायरेक्ट अपने रिक्वायर्ड के डेटा को जो रीड कर सकता है, कॉपी कर सकता है या अपने बफर में उसको ले सकता है, ठीक है। ये सबसे बड़ा एक प्लस पॉइंट रहता है। फाइनली जो डेटा जो होता है वो क्लाइंट के बफर पे कॉपी हो जाएगा। ओरिजिनल डेटा यानी कि सबसे मेन ओरिजिनल डेटा यहाँ पे इस डायग्राम को पीछे देखिएगा, इसके यहाँ कोई डेटा है जो इसको चाहिए, इसने ये डेटा Shared Memory पे डाल रखा है। ओरिजिनल डेटा इसी के पास है, इसने इसकी एक कॉपी यहाँ डाल दी है। इस प्रोसेस बी को वो डेटा चाहिए, वो यहाँ पे आया, इसने यहाँ से वो डेटा की एक कॉपी बनी अपने यहाँ ले गया, यानी कि ओरिजिनल डेटा तो वहीं पड़ा है, सेफ है, उसकी एक कॉपी यहाँ बनी, यहाँ से वापस आगे से आगे वो कॉपी बनी, तो डेटा हमेशा सेफ रहेगा। हाँ, नुकसान ये है कि डेटा की मल्टीपल कॉपीज बनती जा रही है, तो वो डेटा बढ़ता जाएगा, ठीक है। सो, तो टोटल मिला करके जो है हमने देखा कि यहाँ पे चार कॉपी बन गई, दो रीड की बनी, दो राइट की बनी। रीड कैसे भाई, इसने राइट किया, ठीक है, यहाँ पे इधर कर दिया राइट, ठीक है। देन उसके बाद में इसने उस डेटा को रीड किया फर्स्ट ऑपरेशन, देन उसने डेटा को यहाँ पे राइट कर दिया, ठीक है। अब आप बोलेंगे सर एक और रीड ऑपरेशन का है, भाई यहाँ पे हुआ था सबसे पहले, जब यहाँ पे राइट किया गया उससे पहले इसको रीड करके Shared Memory ने अपने यहाँ पे राइट कराया, तो इस तरह से दो रीड ऑपरेशन दो राइट ऑपरेशन हो गए, टोटल मिला के चार ऑपरेशन हो गए। So how does IPC use shared memory work, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि भाई किस तरह से जो है Shared Memory जो है वो IPC को यूज़ करता है। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा।